तो बाई हम प्रेडिक्टेबल पड़ रहे थे और हम लोगों ने applications of आइनाइसशन आइनररजी पढ़ना शुरू कर लिया थाए उसमें कुछ पढ़ भी लिया था ना metallic characteristics में पड़ लिया था application of ionization energy में हमने देखा था कि जिदने अने जी कम होगी उतना मैटलेट कक्रेक्टर जादा होगा कि देख लिए था ठाल्इस ऑड़ीप को ठीक है मैं तो वी सॉव्द आट की भई इस पर एक दो पॉइंट्स और लिख लेते हैं जो मेटालिक करेक्टर के वेसिस पर आइनेज़ इनरजी के वेसिस पर कह सकते हैं तो लास्ट लाइन आप लोग ने यानी कि यही लिखा होगा यह स्ट्रक्चर जैसा टेबल लीनियर फॉर्म में बनाया होगा ट्रेंड्स लेफ्ट राइट अप्ट वोटम और यह अपने मेटलॉइड्स है ना थीक है तो इसके नीचे एक दो छोटी-छोटी बाते हैं जो में इसके बैसिस पर कह सकते हैं हम लिख लेते हैं कि वही क्या क्या हम बता सकते हैं तो वाट सेसे के रियाक्तिविटी या ए रीडिविएटीग नेचर रेक्टिविटी यह सब इन्वर्स ली प्रोपोर्शनल आपनाविजिशन एनजीज रहजी के लिग लूं कि लीन्वल भूशली प्रोपोर्शेटल to ionization energy यानि जितनी कम ionization energy होगी reaction उतना fast हो जाएगा उसका reactivity फास्ट ज्यादा हो जाएगी तो इसी लिए इस बिसेस पर में यह कह सकते हैं therefore reactivity of s block is more than d block यहना observe भी किया होगा कि sodium को पानी में डालोगे तो it reacts vigorously iron को पानी में डालते हैं तो इसा कोई विग्रेस reaction नहीं होता यह copper को पानी में डालते है तो रियाक्ट नहीं करता है इस रिमेंस अंडर्याक्ट है राइट तो ग्रुप वन की reactivity is more than group 2 तो आप sodium या potassium को पानी में डालते हैं उसके पानी में डालोगे तो इट विल रियाक्ट स्लोली या लेस विग्रस ली तो रियाक्टिविटी जो है है वो डिक्रीज हो रही होती है इसके बाद हम अगली एप्लिकेशन पर आ जाते हैं लिख लिए लिखा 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 हां बिलकुल सीजियम इस वेरी वेरी रियाक्टिव बेटा जो डाउन दो ग्रुप जाओगे तो रियाक्टिविटी बढ़ती जाएगी सीजियम इस दी मोस्ट रियाक्टिव अलकली मेटल है विधान बिटा वाइस सच्टेंड अबज्जर्व इसके लिए आपको पिछली क्लास का है इंट रिवाईस करना पड़ेगा जम लेफ राइट जाते हैं मैटालिक एक्टर काम होता है टॉप टूप बटम आते हैं मैटालिक एक्र बढ जाएगा फ्राइंशियम इस दी बॉटम वन लेकिन बिटा वही वाली बात आजाती फिर तुम बूल जाते वार वार में ने का था कि फ्राइंशियम रिडियाक्टिव माटीरियल है उसकी स्टडीज हम लोग नहीं करते हैं आप लोगों को सीजियम तक तो मिल सकता है आपको नॉर्मली मिलेगा नहीं है न तो उसकी रियाक्टिविटी की बात नहीं करते हैं नेक्स्ट सेकंड अप्लिकेशन बी सेकंड अप्लिकेशन बीस देटर्माइशन ओफ वैलेंसी अन्वालेंच एलेक्ट्राउन determination of valence and valence electron तो आप किसी element की valency या valence electron को भी थोड़ा सा थोड़ा सा नहीं मतलब उसको भी आप अइच चाल्य श लो थिότεो के मतद से कैल्कुलेंट कर सकते हों है सखजा ना त्यू patient- न्युट चियोग ट्छालय की यृडिंस फरोस्ट अपलीकेशन की थिस चिक अपलीकेशन आपकेशन आपेशे। energy if an atom has n valential electrons if an atom has n valence shell electrons comma then we observe a sudden change then we observe a sudden change or jump in the values of in the values of ionization energy in ionization energy n and ionization energy n plus one तो अगर n valential electron होगी तो एन इत और एन प्लस वन इत आइन इस इन जम्प होगा वो काफी बड़ा आएगा this is what we will observe इसको यूज कैसे करेंगे मैं बताता हूं आपको यहां तक लिखो उसके नीचे अपने एक टेबिलो फॉर्म में लिखेंगे मैंक्जीमम डिफ्रेंस और जम्प पहला कॉलम उसकी मदद से हम डिडियूस करेंगे कि वैलेंच एलेक्टरों कुतने हैं वालेंचलक्तरों की मदद से हम वैलेंसी बताएंगे और बेरेंसी मदद से हम फॉर्मॉला औफ लीटे है है कि है और निला ऑफ हैै कि हैत न कि यह hedgeक हाब जाटर्फ तो अगर माल लो आपके पास firm क điटा है और सब्सेदा डिफerson जो है वह आपके पास आ रहा है आइनाइजिश इनर्जी वन और आइनाइजिश इनर्जी टू में तो आइवर्यों शुड़ एव स्टॉप राइटिंग तो क्या सबने लिख लिए आए गया यहां तक यह टेबल अभी भरना भी माँ चुरू करो मैं बता दो उसके वाद भरने ना यह बना लिए के कॉलम सबने काफी लोगों ने बना ले जिन लोगों ने नहीं बनाया जल्दी से बनाओ जल्दी से बनाओ कि मैं चाहता हूं कि जब मैं समझा रहा हूं तो सब लोग सुन रहे हूं सबसे बड़ा आ रहा है तो अगर एन ऐर वेन बस वन में सबसे बड़ा जम्प आता है तो वेलेंस उल्द लेक्टम कितने होते हैं कितन अग्वे refresh function clone कितने होते हैं है एन होते हैं तो आपकर ए यानिए पहली जो आन है उसकी में होल पक्रूं जंब है तो जितना आav directement होत मुंझा है तो यहां वन और टू में जन्प सबसे बड़ा है तो व्यलिंच एलेक्ट्रण कितने लेखेंगे बैटा कितने लेखेंगे वहनत ओप लोग एक एक एलेक्ट्रोन है तो व्यालेंच सी कितनी होती है वन होती है alkali metals की तरह से है न और उसका formula of halide क्या बनता है halide को बन generally एक से represent कर देंगे sorry fluorine, chlorine, bromine, idine इनको generally एक से represent कर देंगे तो किसी भी metal M का अगर X के साथ compound बनना है और उसका val consistency 1 है तो formula क्या बनेगा MX बनेगा उसले भी वन चार्ज एक्स पे भी वन चार्ज दोनों को क्रॉस करोगे तो एम एक्स बन जाएगा राइट बिल्कुल और इसको समझते हैं और एक बास देखते हैं माल लोग आपके पास अगली बार डेटा आया कि वन और टू में नहीं आपके पास आइनाजिशन एनरजी टू और आपने वैलिज देखी और सबसे बड़ा जमपप को टू और थ्री में मिला तो बेटा वैलेंस एलेक्टरों कित्ते होंगे दो वैलेंस ही कितनी होगी दो बिल्कुल और फॉर्मुल अफ हलाइट कितना हो जाएगा अब एम के उपर टू चार्ज और एक्स के उपर वान तो क्रॉस करना अपने को एम एक्स हो जाएगा वेरी गुड ठीक सिमिलरली मैं अब थोड़ा जल्दी करूंगा आईए थ्री और आईए फॉर में अगर डेफरेंस अब स्जाधा है तो वैलेंसी तीन वैलेंस इलेक्ट्रों भी तीन फॉर्मुल अफ हलाइडिया होगा mx3 very good mx3 and fourth last मतलब अभी टेवल के लिए last लिख रहा है बागी वैसे last नहीं है और आगे भी जा सकता है इसके आगे टेवल हो सकती है तो ie4 और ie5 मेंगा डिफरेंस अब वैलेंस इलेक्ट्रॉन 4 very good बहुत बड़ी responses चयन आयू शक्ती गोड़ गोड़ उसके बाद वैलेंसी भी 4 और फॉर्मला क्या हो जाएगा हलाइडगा mx4 तो इस तरीके से आप आगे बढ़ सकते हो अब इसको नोट कर लो मैं इस क्यूपर आपको कुछ questions देता हूँ उन questions की मतद से हम इसको apply करना सीखेंगे हैना note this down after this we will do a few questions जल्दी से नोट कर लो हाँ हाँ दिव्यांश बीटा हेलोजन की वेलेंसी वान ही होती है कि तो उसकी वन लेकर चलेंगे और उतकर्ष मैंने यह नहीं बोला था कि आयने शेंजी फर्स्ट ही सबस्दा होगी मैंने ऐसा नहीं बोला मैंने सिर्फ यह बताया तुमको कि सक्सेसिव इनर्जी कंटीनिएसली इंक्रीजिंग होगी कि अना तो लिख लो जल्दी से पर मैं क्वेशन देता हूं कि अ कि चार से आगी जाएंगे तो चार से आगी जादर भी हो सकता ना वेलेंस एलेक्टरन कोई दिक्कत नहीं है कि अना वेलेंस एलेक्टरन कें में मोर दिन फोर डेफिनेटली देकन इसलिए में टॉटेट लाइंज बना दियां कि अगी हो सकता है चलो लिखो क्वेशन बिटा राइट आं दी क्वेश्टिन और भी क्वेश्टिंस करेंगे अगा using the given values of successive ionization energies using the given values of successive ionization energies of an element m comma predict its number of valence electrons predict its number of valence electrons comma valency comma formula of its oxide and halide values I am going to write it and you have to decide that its valence how much valence electrons how much oxide and halide ionization energies 3.2 successive values one two three and so on 3.2 5.9 7.8 14.3 16.9 19.0 19.0 21.3 and all are in the units of electron volt per atom electron volt per atom तो अब इस data को देखो और पता करो कि कितने valence electron है कितनी valency है कि अग्साइड को उसे रिप्रेजन करेंगे ठीक है हलाइड के लिए एक स्यूस करेंगे ऑक्साइड के लिए यूस करेंगे अंसर ठीक है वैसे वेब हो तुमारा ठीक है कि एक एलिमेंट की डिफरेंट आइनेशन जी कैसे सब बूल जाते हैं मतलब इसलिए कहता हूं करी इसलिए इंपोर्डेंट है कि मतलब सोचो अगर तुम थोड़े दिन एक चीज नहीं रिवाइस करते हो तो तुम बूल जाते हो कि दो चार महीने हो जाएंगे ट्रॉपिक को पड़े फिर तो तुम सभी बूल जाओगे वाइस सक्सेसे वाइनेशन जी है नाम भी नहीं याद है किसी को क्या नेशन जी वन नायनेशन जी टू थ्री पोर फाइव सिक्स सेवन सक्सेसिवाइनेशन जी दे रखी ठीक है आसेम अर्णाव दिव्यांच पर्ष पर्ष एक चीज़ रह गई है तुरी कि खुश्बू सही बिटा अंचर ऑक्साइड का प्रमला नहीं लिखा विधान ऑक्साइड का प्रमला गलत लिखा है बागी ठीक है यह शोद्रा सही है हाँ तो थोड़ा डेटा देखते हैं पन के डिफेरेंस की बात कर लेते हैं तो लिट्स टॉक अबोट डिफेरेंस इना यह फर्स्ट और टू में कितना डिफेरेंस अब भी बताएगा 3.25.9 में कितना डिफेरेंस है तो पॉंट से नमबर भी गर दो इस वन इस इस तू थ्री प्रोर जगी कम बड़ें अब इस इस फाइव शिक्स इन सेवन फिर टू और थ्री में कितना डिफेरेंस है तू और थ्री में 1.9 बिल्कुल ठीक बात है 1.9 फिर 3 और 4 में कितना डिफेरेंस है 6.5 वेरी इस इस 6.5 उसके बाद नेक्स इस 2.6 उसके बाद 2.1 और लास्ट में 2.3 बिल्कुल ठीक बिल्कुल ठीक बिल्कुल अब इनको देख के हमको देख रहा है कि सबसे बड़ा जो डिफेरेंस है वो किस-किस में हैं तो इसकी मदद से हम क्या लेखेंगे हमने क्या सीखा है हमने सीखा है कि इसकी मदद से सर ने कहता कि लिख देना कि देरफोर वालेंस इलेक्ट्रॉन्स इस 3 और वैलेंस इलेक्ट्रॉन तीन तो वैलेंसी भी 3 तो अपना एलिमेंट जो है कुछ हम प्लस 3 टाइप का आएगा एक्स पर माइनस होनाता है तो हैलाइट यह फॉर्मूला हो गया mx3 this is your हैलाइट और ऑक्साइड की अगर बात करेंगे तो ओक्साइड होता है m पर प्लस 3 ओपर माइनस 2 क्रास मॉल्टिप्लाइ करोगे तो m2O3 यह ओक्साइड उता फॉर्मॉला हो गया अी वाद समझ में आया ना लिखी है सबने मैं और भी कुछ कुछ देना चाहरा हूँ बिल्कुल डिफरेंस से पता चलेगा अपने को कि वैलेंस इलेक्टरॉन कितने सबसे बार डिफरेंस हारा होगा उसकी मदद से इलेक्ट्रॉन कितने हैं बिल्कुल कि ओके कि नहीं नौट नेसेसरी वैलेंसी तो चीजों के रिस्पेक्ट में लिखी दी वैलेंसी अलग अलग हो सकती है अपन तो वैलेंस इलेक्ट्रों से डारेक्ट्री वैलेंसी लिख देंगे जितने वैलेंस इलेक्ट्रों इसके सबसे काम कर लेंगे दार्ट किन भी दी मैक्जिमूम कोडिनेशन पॉसिबल अब फिर आगे चलके देखोगे कि वही पीरेट टू वाले नहीं कर पाएंगे वह चीज़ा पन बंडेंग में सीख लेंगे अना चलो और एक सवाल या एक दो सवाल करवा देता हूं मैं आपको फिर अगली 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 अप्लिकेशन पर आगे बढ़ेंगे लिखो question चल्दी से राइट आनो question values of ie1, ie2, ie3 of an atom are respectively of an atom are respectively 7.5 eV, 25.6 eV, 48.6 eV and 170.6 eV, 170.6 eV, full stop. The electronic configuration of the atom will be the electronic configuration of the atom will be, your options are A, 1s2, 2s2, 2p6, 3s1, B, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p1, C, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p3, FAD, 1s2, 2s2, 2p6, 2p6 and 3s2, आपको बताना है कि इन में से कौन सा answer आएगा, तो कित्ते वैलेंस एलेक्ट्रोन आ रहे हैं वहीं पूचा जाएगा कि सही है ना कि सही है सही है हमका याद रखते हैं कि 3p कि शेल की जगे सब शेल होता है ना सवाल ऐसा ही पूचा जाएगा पेपर में करम सी मार करके आएंगे क्योंकि ध्यानिनित देंगे के शए ब्ला है आउट्रमोस्ट शेल पूचा है तो वह ओश्रेख को इंक्लूड कर के होता है घियर हम गयां गे कि सान को नमबर नहीन आते हम और यहमिस्ट्रिन नहीं आती जब कि आम सब आता है सब आता है और द्यान से अनोल नहीं हो descendants और वही बात उत्काष ऑप्शन नहीं होते तो क्यों करते तुम सवालत में पता ही नहीं है तीन वैलेंस एलेक्ट्रन वाला पूरा गुरूप 13 हो जाएगा गुरूप 13 में कोई भी हो सकता है उसमें तो यह ना यह बगवान आई एस्ट एनर्जी कब बोला या रूपांचू सब्सक्राइब कि एक डिफ्रेंस इन में दोनों में दूसरे डिफ्रेंस 25.6 और तीसरे डिफ्रेंस 48.6 और 170.6 में किसमें सबसे बड़ा आ रहा है ठीक है चलो तो आंचर आएगा बी अब यह गलती ना एक्जाम में मत करके आना शेल में एलेक्ट्रोन गिनने सब शेल में नहीं यह बहुत बार मिस्टेक होती है इसलिए ऑप्षिन दिये जाते हैं बिल्कुल दिए अंसही बात है आंसर इस भी ठीक है यह यह सी मतमाग कराना इसे नाम दुआने वाले काम करते हो लिख लिए सबने और एक सवाल करें चलो अब इस तो वन मोर क्वेश्चन लिखो आई-ई-वान और आई-टू फोर एमजी आर आई-ई-वान यह चलो सब्स्क्रिप्ट माल देते हैं आई-ई-वान और आई-ई-टू फोर मेंगनेशियम आर आपको वैल्यूस दे रखियें 178 and 348 kilo calories per mole and 348 kilo calories per mole the energy required for the reaction for the reaction mg giving you mg plus 2 plus 2 electron is and their options are a plus 170 kilo calories b plus 526 kilo calories c c minus 170 kilo calories or d minus 526 kilo calories क्या answer आएगा लिख लो पहले solve कर लो उसके बाद बताना the answer will be b b बिल्कुल it will be b 526 kilo calories so the answer is b इसमें डाउट तो नहीं किसी को minus क्यों लिखा है minus तो option है तुम्हें mark करना करो नहीं करना मित करो किसी को डाउट है गया एक लेक्टर निकालने में इतनी लगती है तो टोटल कितनी लगेगी सिंपल है ना भाई आयनेस एनर्जी 1 क्या होता है mg giving you mg plus plus electron इसमें energy लग रही थी तमारी 178 178 लग रही थी अगली बार mg plus से mg plus 2 plus electron इसमें लग रही थी 348 तो टोटल कितनी लगेगी mg से mg plus 2 बनाने में कितनी एनर्जी लगेगी दो एलेक्टर निकालने के लिए सम कर दो और गया 526 आड़ दीस टू से सिंपल इस एक पेली रियक्शन दूसरी रियक्शन मिला कि यह बन जाती है नेगेटिव कब आता है जब एनर्जी देनी कीज़े मलब एनर्जी देनी कीज़ेगर रिलीज हो रही होती तो तो नेगेटिव आता कैसे की सवाल पूछते जब आएगा नेगेटिव तो आज आएगा देख लेंगे हाँ बिल्कुल दो इलेक्ट्रोन को निकालने की अनर्जी पूछी आपसे तो आपने निकाल दी बस इतना ही तो पूछा है अच्छो मैंने सवाल करा दिए मने को लगाता है सवाल तो कहीं आएगा तो कुछ से कर लोगे गेख लिए अगली अप्लिकेशन पर आजाएं ठीक है तो लेट्स मुवट अहेड्ट तो अनधर आप्लिकेशन c determination of stability of oxidation state determination of stability of oxidation state ionization energy values को देख्के हम oxidation state की stability के बारे में भी कुछ कमेंट कर पाएंगे कैसे कर पाएंगे वह देख लिए लिखा हेडिंग तो में डिक्टेट करूं चीए दोसमें लिखो तुमको थोड़ा स्क्रीन पर देखना पड़ेगा कैसे लिखना है क्योंकि उसको symbols के form में लिखना है कि इफ डिफरेंस इन आइनिजेशन एनरजी इस मोर दन 16 एलेक्ट्रों गोल्ट इससे में एंप्लाई करेंगे कॉलन हां उतकर्ष की लोवर ऑक्सिदेशन स्टेट इस मोर स्टेबल लोवर ऑक्सिदेशन स्टेट इस मोर स्टेबल और अगर डिफरेंस इन आइनिजेशन एनरजी जो है वह 11.2 से छोटा हुआ तो हम कहेंगे कि हायर ऑक्सिदेशन स्टेट इस मोर स्टेबल इसको कैसे समझना है वह भी बताता हूं एक्जाम्पल के दुरू समझते हैं एक्जाम्पल में लिखो अगर डिफरेंस आई इटू माइनस आई इवान का सिक्स्टीन एलेक्ट्रोन वोल्ट से बड़ा है तो हम क्या इंप्लाइ करेंगे इसके जगे रख लेते हैं हम तीन चार केसे दिखेंगे उसके अदा में इंप्लिकेशन बाद में लिखेंगे तर अगले केस में अगर 16 एलेक्ट्रोन वोल्ट से बड़ा हुआ तो हम क्या इंप्लाइ करेंगे और आगे बढ़ते हैं अगर 11.2 से कम हुआ तो हम क्या कहेंगे और चौता केस कि अगर आइनाइजेशन एनरजी 3 और आइनाइजेशन एनरजी 2 का जो डिफरेंस है वो 11.2 से कम हुआ तो हम क्या कहेंगे ये तीन चार चीज़े हमको सोचनी है क्या क्या है तो हम क्या क्या होगा अगर 16 से कम है और 11.2 से बढ़ा है तो हम क्या कह सकता है कि अगर हमने का 16 से या तो बढ़ा हो ये लेंट बंट से छोटा हो तो कुछ बाते कह सकते अगर इन दोनों की लिमिट्स के इधर ही अवदर है तो तो मारे पास कुछ है तो अगर बीच में तो हम क्या कर सकते हैं कुछ कह सकते हैं क्या अगर नों के बीच में नहीं पता अगर इन दोनों के बीच में आया तो इससे उधर या उधर कहीं वैल्यो होई तो हम कह देंगे कौन सा स्टेवल है या हो सकती है वैल्यूस पॉसिबल है लेकिन हम से पूछेंगे तब ही जब हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं जहां पर प्रेडिक्शन पॉसिबल है इसको यूज कैसे करें के पहले वह सुनो मतलब तो महां चले जाते हो पहले कॉंसेट समझा नहीं के सिवा हुआ तो क्या होगा तो सुन लो पहले कि क्या होता है कि अब सुना हमने क्या करते कि डिफ्रेंस अगर 16 से बड़ा है तो लोर ऑक्सिदिशन स्टेट जाधा स्टेबल है मतलब क्या हुआ कि सुनना इस बाद को मतलब क्या हुआ हमने लिखा कि किसी एलिमेंट की आई इस इनर्जी टू और वन का डिफरेंस अगर 16 से बड़ा हो जाता है तो हम यह लिख पाएंगे कि लोगर ऑक्षिजिशन स्टेट स्टेबल है लोगर मतलब यह डिफरेंस आपने टू और वन में न अप्लाए करके लेखेंगे कोई ने हमको बोला गई तो मिससे क्या कह सकते हैं कि ऑक्सीडिशन स्टेट प्लस वन इस प्लस टू प्लस टू प्लस प्लस में कौन ज्यादा स्टेबल है यह पूछा और यह डेटा दे दिया इसको और और सोस्ट अगले एक्जम्पल प्याता ह और इलिवेंट की बात हो रही थी उसमें आपको दिखा के ठीयो टुका डिफ्रेंश जो हो सिक्स्टीन से बढ़ा आ रहा है है तो ठीयो टू का डिफ्रेंश सिक्स्टीन से बढ़ा हुआ तो 3 और 2 में से जादा stable oxidation state कौन सी होगी 2 विलकुल oxidation state plus 2 is more stable और आगया आते हैं let's move ahead लिख लेना मैं time दे दूँगा 2 और 1 का difference किसी third element के लिए 11.2 से छोटा आ गया if the difference is smaller than 11.2 तो अब हम क्या कहेंगे भई what will we say रहा हूँ what will we say के जदा stable कौन है 2 higher is more stable बिलकुल इस पर हम imply करके कह देंगे कि oxidation state plus 2 is more stable बिलकुल लास्ट केस इस बर तो मुझे बताओ कि इसका implication क्या लिखना है plus 3 is more stable बिलकुल ऑक्सिदेशन स्टेट plus 3 is more stable इसको नॉट कर लो नॉट देश्डाउं नॉट देश्डाउं हमें लिखा गया हूं हां तो इसका मतलब क्या है कि आपके पास वैलेंच शेल में एक सज़धा एलेक्ट्रों हो सकते देने के लिए और आपको और अपको नहीं पता कि इसकी कितने लेक्ट्रों देगा डी इतो आ हुए जंड्रिल यह तो वह आप इस से पता करोकर कैसे पता करेंगे कि अपन फिर एक इक कशांपल देख लेते हैं let's look at example और इस concept को अप्लाई के से करेंगे वो देख लेते हैं तो इसके आगे एक सवाल लेखो write down a question we'll see how to apply this how July will be visible in a minute don't worry लेखो if IE2 minus IE1 is equal to 46.5 electron volt and IE3 minus IE2 is equal to 6.8 electron volt then select the correct order of stability the correct order of order or S orders कर देनस को of stability of oxidation state for aluminium aluminium के लिए आपको कुछ आपको कुछ data दिया है और उससे आपको select करना है कि वही कौन से stability order सही है कौन जादा stable है तब ही जो data दिया और से क्या निकाल सकते हो तम पहले में IE2 minus IE1 जो है that is 46.5 तो यह क्या है 16 से बड़ा है चोटा ग्रेटर विच इस ग्रेटर देन 16 एलेक्ट्रों वोल्ट देरफोर कौन जादा stable है वान तो एल प्लस इस मोर देन एल प्लस तू यह पहले सा यह सेकंड को देखते हैं सेकंड अपने को दिया था कि IE3 minus IE2 की वाल्यू जो है वह 6.8 एलेक्ट्रों वोल्ट है यह 16 से बड़ा है क्या नहीं है 11.2 से छोटा है क्या है इस इस लेस दिन 11.2 एलेक्ट्रों वोल्ट तो इसलिए है क्या हो जाएगा कौन्स अधर स्टेबल हो गया थ्री और टू मेंसे तो एल प्लस थ्री इस मोर देन एल प्लस टू तो यह दो आउटपुट आते हैं अपने पास इनसे बटा कौन कॉंस और सॉप्शन फिल हो रहे हैं बताव सही से कौन सब्सक्राइब करें अधर स्टेबल है तो प्लस वन प्लस टू से बस्टेबल है और नेट और जो आपके पास आएगा अगर कभी लिखना पड़ जाये तो नेट और अल्यूमिन्यूम का आता है कि प्लस टू सब्से कम स्टेबल हो जाता है यह प्लस टू लेस देन ơi प्लस ट्री सबसे आगा हो जाता है बिलखुल प्लस 3 हाइस्ट क्योंकि नॉर्मली ओ प्लस ट्री में रहता ही है पता भी होगा आपको कोई बात नहीं रूपांचु डॉन्ट वारी अवाट इट सो तो यह नेट और आ जाता है तो अब यह इस तरीके से हैं कि इससे अपको पता चल गया कि इन तीनों में यह तो जनरली एक्जिस्टी करता आपने को पता ही है यह सबसदा स्टेबल होता है सबसदा स्टेबल स्ट प्लस टू प्लस टू प्लस टू प्लस टू से स्मॉलर है बाकी यह मैंने आपको पता दी कर नेट और कभी लिखना पड़े तो यह नेट राता है कि प्लस ट्रीज दी मोस्ट स्टेबल ऑक्सदीशन स्टेट यह इस डेटा से नहीं बताया है अम ने इस नॉट बिंग टोल इस डेटा नहीं आड करके नहीं पता चलेगा नहीं यू डोंट डू एडीशन अंदेश एडीशन करके पता नहीं चलेगा डिफरेंस समय सा कंजीकेटिव के ही लिए जाएंगे ठीक है और राइट बिल्कुल बिल्कुल सही बात है तो मैं एक छोटा सा रिवीशन क्वेश ठीक है ओके ठीक है चलो एक क्वेशन करते हैं फिर अपन लोग इलेक्ट्रोन अपिनिटी की तरफ आगे बढ़ेंगे विल्मूव है टूर्ड इलेक्ट्रोन अपिनिटी विधान बेटा तुमने क्या कहा मुझे समझ मनी आया तो सवाल कर लेते हैं फिर आपन आगे की बात करेंगे लिखो तो थोड़ा आपके पुराने ट्रेंड्स वाली बातें जोगे वह याद कराने के लिए जस्ट टो गिव यह क्विक रीकाप और क्लास के बाद आप लोग जिससे उसको रिवाइस भी कर लो तो इत्ता असान नहीं है थोड़ा सोचके करना सवाल को विच ustन विडिका कर को बातें हुआर बातें हाद की प्रीका इनिशान विए का रफ ट्योशन प्रे traumया जिए आपके बातें हम विगादाट मांके ग्रेम हैंत विए झाल assuming is correct order of Ionization energy your options are A neon plus is more than neon is greater than nitrogen is greater than oxygen is greater than is greater than oxygen plus nitrogen is greater than oxygen plus or peroxygen fair B you have neon plus greater than neon is greater than oxygen plus is greater than oxygen is greater than nitrogen then you have C neon greater than neon plus is greater than oxygen plus is greater than nitrogen is greater than oxygen you have for D neon plus is more than neon which is greater than oxygen plus which is greater than nitrogen which is bigger oxygen बिल्कुल IE1 मतलब हर एक element के electrons का order मतलब ionization energy का order है इसमें एक आयन भी है आपके पास तो बेटर होगा कि अगर आप individually compare करो और देखोगे कौन-कौन से सही है उसके बाद आप कि एलिमिनेशन से जल्दी कर पाओगे इसको कि बताओ वहीं कि अगया अगया कि नहीं आंसर गलत है वी तक तो जो मेरे पास आये हैं कि आसिम का ठीक है पर्व का ठीक है एक तो कि एक ट लूए है उपकी छो आपके बढ़ आपके परिया झालर लुद कर देपके पासर लूए नहीं कि आपके कौन से वहीं कि लूए बना इनीर गवर कर देखो बताओ भी बताओ क्या आएगा अच्छा चलो मैं कुछ कुछ हिंट देता हूं तो सबसे पहले नियोन प्लस और नियोन में किसकी दादा है अब रुख जाब आंसर्स मत बेजो में करके चीज़ें पता हो सेकेंड ऑक्सिजन प्लस और ऑक्सिजन में किसकी दादा है अब जिए थर्ड नाइट्रोजन और ऑक्सिजन में किसकी दादा है नाइट्रोजन की है ना एक्सेप्शनल स्टेबल कॉन्पिग्रेशन में था तो नाइट्रोजन की जाद दिया एक जम्प करवाया था बनने और एक चौथी बात और ओ प्लस और नाइट्रोजन में किसकी जादा है बार कि दोनों आइज एलेक्ट्रोनिक स्पीशीज़ याद रखना दोनों में सात एलेक्ट्रोन है तो आइज्व्लेक्रोर स्पीशीज़ में उ घूँ है यह यह समझ मे आना चाहिए और यह समय नंबर पर डिपेंड करता है है तो जिस पर पॉजिटिव चार जादा यह जिसका अडबर जादा उसके आनेशन रडा होगी तो अब यह चार किर्णिशन किसमे साटिस्फाय हो रही हैं बताना जार जेक कर लो अगयों इसमें यह कर पड़ है ए एक क्याम लगां है सअ When इसमें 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 गड़ और क्यावचर रहा है जो सब सैटेस्वाई भी कर रहा हैर् एक हर रहा है ना दीज दी आजए से शोचना चीजा हो थिंक देम Scistematically कि हमको क्या क्या पता है किसको कमपायर कर सकते हैं कब्. अब रैंडम्य कमपैर करने निकल जाएं घ्यक्त हृई ऐगी तो अब अधिम कमपेर नहीं कर सकते हैं को अभीक रोचना कि आपको अफने को electron affinity next heading that we need to write कितनी periodec properties कितनी periodic properties हो गहें पाँच सभी बाद द्स यूर शिक्स periodic property named as electron affinity एंलेक्त्रॉन इफ्िनिट्विंटी इसको शॉडक रहीं एलखेंगे या फिर हम इसको एलेक्त्रान गेशन एंथालपी इसको exactly घेलेक्त्र गेशन नहीं घाएंगे इस अनदर टम वाल देनिम उफ ही नेमेशन एंट्रान गेंगे इंथाल्पीन ब्राकेट डिल्टा एच एजी ठीक है एजी इन सब्सक्रिप्ट बिल्कुल यह हमको समझना है कि क्या है क्या नहीं है कि यह हम समझ लेता है यह और होप फेडिंग लिए इनल्पाइब होने मैं इंटिकेट कर रहा है तो साथ साथ लिगते चलो अट्रैक्शन क्यपासिटी ऑफ एट आलिमेंट तोवर्ड इन यह 시 desarrollo, रिसे लोर्द एक्ष अ मिंत्री हुआ की तौर्पें के अ एक्ष अशfish यह अश्यां के एक्ष उटति वुट्री फांपिट विचुआ जिट आ विर एक मेंकर वुट रप्मेग्क you are the here इस नून एज एलेक्ट्रोन एफिनिटी फूस्टॉ टॉप वीजिए अग्ली पुलिए अग्ली पुरिटेक पॉपर्टी और गष्या-पॉपिक इसके अंटर आप्लिकरीशन थे वह भी is conventionally defined as electron affinity is conventionally defined as the energy released is the energy released when an electron is added to the valence shell is added to the valence shell of an isolated gaseous atom of an isolated gaseous atom full stop the next line says while electron gain enthalpy while electron gain enthalpy in bracket delta h0 e g is the change in standard molar enthalpy is the change in standard molar enthalpy when a neutral gaseous atom when a neutral gaseous atom gains an electron gains an electron form to form to form an ion to stop to form to form an ion to stop is comma but much of inorganic chemistry is discussed in terms of electron affinity is discussed in terms of electron affinity we take delta h0 e g is equal to minus of electron affinity that is both are of opposite opposite signs one negative although i dictate although delta h e g is thermodynamically more appropriate but much of inorganic chemistry is discussed in terms of electron affinity e ha so this is not always true but more or less we will delta h0 e g is equal to negative e that is both are opposite and sine ultra terms opposite is this example you have oxygen gaseous atom and if electron gain this process is exothermic exothermic which will release this will release energy this will form negative gaseous and this delta h0 e g will be minus 140.9 kj per mole so if you want affinity to plus 140.9 kj per mole electron affinity is opposite in sign of delta h0 e g first example as an example आपके पास O negative बनके आगया है O negative which will gain an electron now it forms O negative and this step is endothermic तो क्या को e negative energy देने को पढ़ रही है energy देने का मतलब है कि reaction कि अपोस कर रहा है जो हम कर रहा है उसको तो क्यों कर रहा है कोई सोच की बताएगा है बहुत obvious बात है यह वैसे कि यह step को endothermic होना है तुम्हें पस एक answer दो तीन answer ठीक है अस्यम ठीक है उत्कर्ष नहीं ठीक है कि अयूश वह जबरदस्ति क्यों कर रहे है नहीं stability से नहीं हम ऐसे गए stability तुम्हें देख थोड़ी रही है के stable है के नहीं हाँ गर्व सही बात है भाई देखो ना situation क्या है यह भी negative charge है यह भी negative charge है आप negative charge के पास negative charge ले जा रहे हो रेपेल्शन होगा ना आया ना तो यह obvious है आपको इस यह देखके थोड़ी stability दिख रही है लेकिन यह दम को clear दिख रहा है के negative charge पर negative charge ले जाना जा रहे है तो इसको लिख लो देल्टा है चीजी 744 किलो जूल और अगर electron affinity अब बोला जाएगा तो जाएगा माइनस 744 किलो जूल पर मोल और इसके बाद आपको जो लिखना शुरू करना होगा वो होंगे factors affecting electron affinity factors affecting electron affinity तो यहां तक लिख लो इसके बाद मैं तुमको थोड़ा homework देता हूं अगली class में हम लोग कोशिश करेंगे कि एफनेटी खतम करके negativity पर आ जाए एफनेटी थोड़ा छोटा टॉपिक होगा एलेक्ट्रो नेगेटिविटी थोड़ा बड़ा टॉपिक होगा है है कि ढुविए है हुए है तो चीजें जो एक दिसर कोcony करती है उसनको पास-पास लाओ कि तो व्यदी पड़ेगी व्यदों है विए जो उसका न्यूक्लियस आने वाल एलेक्ट्रों को अट्राक्ट करता है तो अनेजी होती है कि चलो तो यहां तक लिख लिए कि सबने मैं आज की थेयोरी को यहां रोगना चाहरा हूं ठीक है चलो तो आज की थेयोरी हम यहां रोग लेते हैं एफिनिटी से फैक्टर्स एफेक्टिंग एफिनिटी से अब लोग कंटीनियू करेंगे